जब तैयारी चल रही हो IIT JEE mains और JEE advanced की, तब कंसिस्टेंसी ब्रेक होना या इंस्पिरेशन या मोटिवेशन या पुश लगातार मिलते रहना शायद थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तब कैसे उस कंसिस्टेंसी को बरकरार रखें, इस मोटिवेशन, इस पुश को, इस इंस्पिरेशन को कैसे बनाए रखें ताकि हम पूरे फोकस, पूरे कंसंट्रेशन के साथ रेगुलरली अपनी तैयारी कंटिन्यू करें। इसके लिए कौन से एलिमेंट्स ज़रूरी हैं, क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या करते रहना चाहिए इस प्रिपरेशन के दौरान, उन कुछ बारीक से, सिंपल से, क्रूशियल से एलिमेंट्स की हम बात करेंगे आज। सीधे पॉइंट पर आते हैं और सीधे समझते हैं कि इस तैयारी में एक ज़रूरी बात जो शायद आपको पता हो तो आपकी तैयारी और बेहतर हो सकती है। ज़रूरी बात में सबसे पहली बात, I hope ये इलस्ट्रेशन, ये जो आपके सामने इमेज है, ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, बट फिर भी अगर आप देखें तो मैं बस आपसे कहना चाह रहा हूँ, कंसिस्टेंसी वर्सेस इंटेंसिटी, मतलब इस, इस, इस प्रेजेंटेशन को, इस सेशन को, इस, इस टॉपिक को जो हम नाम देना चाह रहे थे वो यही कि कुछ इमेजेस आपको हम डेमोन्स्ट्रेट करेंगे जिनके through we would just like you to tell कि कैसे आपका जो सोचने का तरीका है, जो आपकी प्रिपरेशन को लेकर आपका जो पर्सपेक्टिव या माइंडसेट है, वो कैसे आप बदल सकते हैं। पहला, कंसिस्टेंसी वर्सेस इंटेंसिटी, बहुत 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 ज़्यादा फ़र्क है इन दोनों बातों में। इंटेंसिटी का मतलब होता है कि आप एकदम से बहुत ज़्यादा पुश कर दें, लेकिन अभी शुरुआत में आपने जब ट्राई करना शुरू किया है तो बेशक आपकी बॉडी, आपकी मेंटल हेल्थ, आपका माइंडसेट, सब कुछ आपको हेल्प कर रहा है फिजिकली, मेंटली दोनों एस्पेक्ट से कि आप अपना बहुत अच्छा, रादर I would say 100% नहीं, उससे भी ज़्यादा दे पा रहे हैं, डिवोट कर पा रहे हैं, है ना। बाकी चीज़ों पर लेट्स से आप कॉम्प्रोमाइज़ कर ले रहे हैं, मान लेते हैं खाने पीने में थोड़ा एडजस्टमेंट कर लिया जा रहा है, कुछ भी मिल रहा है खा पी ले रहे हैं, सोने में एडजस्टमेंट कर लिया जा रहा है और आप पूरे फोकस के साथ अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर पा रहे हैं। पर मेरा यकीन करिए, ये जो इंटेंसिटी आपने लाई है अपनी तैयारी में, और आपको दिखेगा कि साहब क्या पढ़ाई कर रहा हूँ मैं, मैं सब दिन में 24 घंटे होते हैं, मैं 28 घंटे पढ़ ले रहा हूँ, इतना अच्छा मेरा आउटपुट है, इतनी अच्छी मेरी इफिशियंसी है और इतना इफेक्टिवली मैं पढ़ पा रहा हूँ। मेरा यकीन करिए ये किस्सा 2 या 4 दिन से ज़्यादा, मैं सच कहूँ तो कहने को 2.5 दिन से भी ज़्यादा नहीं चलेगा। जो लोग ये कर रहे हैं वो करने को कर रहे होंगे, पर वो इंटेंसिटी उन्हें लग रही है इंटेंसिटी है, पर रियलिटी में वो इंटेंसिटी नहीं है। इससे अच्छा तो मेरा यकीन करिए वो शख्स है जो समझदारी से 3 या 4 घंटे पढ़ रहे हैं। मेरा यकीन करिए ये भी बहुत ज़्यादा है। आप अपना रेगुलर स्कूल, अपनी रेगुलर क्लासेस, अपनी रेगुलर फिजिकल एक्टिविटीज़, अपने हाउस होल्ड चोर्स जो आपके काम हैं, अगर उस रेगुलर दिनचर्या के हिस्से में हर एक चीज़ प्रॉपरली करें तो मेरा यकीन करिए 3 से 4 घंटे पढ़ना बहुत बहुत सफिशिएंट है, अगर आप इफेक्टिवली पढ़ते हैं तो, अगर आप एफिशिएंटली पढ़ते हैं तो, और सबसे ज़रूरी और ख़ास बात, कंसिस्टेंटली पढ़ते हैं तो। आप हो सकता है जब इंटेंसिटी लाते हैं तो शुरुआत में बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ पढ़ लेते हैं, फिर वो कम होती चली जाएगी। और कहने को आपको लग रहा होगा कि सर मैं तो रात रात भर नहीं सो रहा हूँ, मेरे साथ तो ये इशू है कि मैं दिन भर पढ़ता रहता हूँ, पर मेरे मार्क्स क्यों नहीं आ रहे। वहीं दूसरी ओर मैं शख्स को देखता हूँ ये सारी चीज़ें करता है, पर आप देख नहीं रहे हो उसका वो पहलू कि वो ठीक से सो रहा है, वो ठीक से खा रहा है, वो ठीक से पढ़ रहा है। आप ये क्यों नहीं कर रहे हो? आप एक वक्त पे एक काम क्यों नहीं कर रहे हो? आप एक तो एक अजीब से जंजाल में फंस जा रहे हो जिसका नाम है मल्टीटास्किंग। आप सब कुछ कर लेना चाह रहे हो एक साथ एक बार में। ये बहुत अजीब सी समस्या है। एक तो बच्चे दस दस किताबें लेकर बैठते हैं, आप एक किताब से एक वक्त पे पढ़ो ना, ऐसे दस किताबें खोल के दिखावा करने का पॉइंट क्या है? और बिल्कुल बहुत ही अजीबोगरीब बातें, बहुत कुछ दिखाने के लिए चल रहा है। आप दिखाने के लिए मत करिए, आप करने के लिए करिए। I hope you enjoy studying. आपको अच्छा लगता है मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ना, आप इस प्रिपरेशन को एंजॉय कर रहे हैं, आप प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये जो चैलेंजेस आते हैं ये आपको करना अच्छा लगता है। आई होप तभी आप इस तैयारी को कर रहे हैं, है ना? वरना बस करने भर के लिए करना या किसी और के कहने से करने में तो फिर बहुत बड़ी समस्या आ जाएगी। आई होप आप मेरी बात का सेंस या एसेंस समझ पा रहे हो, जो मैं हिंट या सटली जो बात आपको कहना चाह रहा हूँ। सो पॉइंट सिंपल सा है साहब, बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ आप शुरुआत तो कर सकते हैं, पर वो इंटेंसिटी बरकरार बरकरार रहे इसकी गारंटी नहीं दी जा सकती। इसके बजाय मैं कहूँगा मॉडरेशन में अगर आप कंसिस्टेंटली भी चलते रहना तो बहुत बड़ी बात है। मॉडरेशन का फ़ायदा है अपना, मॉडरेशन में चीज़ें बैलेंस्ड रहती है, संतुलन बना रहता है, बिगड़ता नहीं है, और आप उसे लगातार कंटिन्यू कर पाते हैं, आप उसे हमेशा चला पाते हैं, बजाय इंटेंसिटी के कि एक दिन तो काफ़ी कुछ करते हैं और फिर वो ग्राफ गिरता है और वो ड्रास्टिकली गिरता है। ये लगेगा नहीं कि कुछ चल रहा है, पर बहुत कुछ हो रहा होगा। इट्स लाइक like, बस करते रहो, करते रहो, करते रहो, रिपीटेटिवली डेली, बस लगातार लगे रहो, चुपचाप अपना काम करते रहो। It's like that. ये बहुत बोरिंग सा लग सकता है, ये बहुत मोनोटोनस सा लग सकता है, इसमें वो एड्रेनालाइन रश नहीं मिलेगा, एकदम से ऐसा नहीं लगेगा कि बहुत अमेजिंग सा, बहुत कुछ सरप्राइजिंग सा हो गया, जो आपको कभी कभी यहाँ मिल जाएगा। पर ये सही है, मेरा यकीन करिए कई मायनों में ये सही है। और इसमें मिलेगा पता है कब, जब आप रेगुलरली अपने लेवल को इंप्रूव करेंगे, अपने ग्राफ को, अपने बार को ग्रेजुअली इंक्रीज करेंगे। वो कैसे? आप स्टेप बाय स्टेप करोगे ना। स्टेप बाय स्टेप का क्या मतलब होता है? It would be like this. मैं कई बार इस बात पर एम्फेसाइज देता हूँ कि आप पहले स्क्रैच से बेसिक्स कंसोलिडेट करोगे, बेसिक्स करने के बाद आप अपने कंसेप्ट्स को मर्ज करके थोड़ी सी प्रॉब्लम को ईजी से मॉडरेट की तरफ ले जाओगे, फिर टफ प्रॉब्लम्स लाओगे, फिर आप IIT JEE mains level की प्रॉब्लम्स लाओगे और फिर आप JEE advanced लेवल की प्रॉब्लम्स करोगे। ग्रेजुअली जब आप करोगे तो आप एक एक स्टेप चलते भी जाओगे और आपका मोराल भी बूस्टअप होगा, यानी आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और आप एक्चुअली एंजॉय करोगे प्रॉब्लम सॉल्विंग को। आपको मन में मेंटली या साइकोलॉजिकली एक सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट की फीलिंग आएगी कि हमने कुछ अचीव किया, हम कुछ कर पाए, बजाय इसके कि मैं सीधे JEE advanced के क्वेश्चंस ट्राई करूं। फिर वही बात, आपने इंटेंसिटी बढ़ाने की कोशिश की, एक आध दिन दो दिन किताब लेकर बैठोगे। ऐसा पर्सनली मेरे साथ हुआ था, मैं अपने आप को मैथ्स में बहुत बड़ा एक्सपर्ट समझता था, मेरे सारे मुगालते दूर हो गए। मैं एडी दास, एडी गुप्ता एक बुक आती है अजित दास गुप्ता की, असित दास गुप्ता की, मैं वो बुक लेकर बैठा और मैंने, जब मैं इलेवन ट्वेल्थ में हुआ करता था, और मैंने उस बुक को लेकर बैठा और सीधे उसमें JEE advanced लेवल के, जब iit jee को ही JEE advanced कहा जाता था और जो आपकी iit jee mains exam है इसे तब ए आई ट्रिपल ई कहा जाता था, तो मैंने सीधे आपके जो JEE advanced लेवल के क्वेश्चन से अटेम्प्ट करना शुरू किए। एक क्वेश्चन भी नहीं हुआ क्योंकि ऑफकोर्स कंसेप्ट ही नहीं पता थे, बस सीधे इस बात का you know मुगालता था या गलतफहमी थी कि बस मैं कर लूँगा और मैंने सीधे उनको करना शुरू कर दिया, बिना अपने स्क्रैच से बेसिक्स कंसोलिडेट किए, ना फाउंडेशन क्लियर किया, ना कोई कंसेप्ट समझे, बस क्वेश्चंस करने चल दिए। एक या दो दिन वो किताब लेकर बैठा, फिर कभी उस किताब को छुआ ही नहीं। समस्या ये नहीं थी कि आपने यहाँ पर एक अच्छा टारगेट चुना, समस्या ये थी कि उस टारगेट को अचीव करने के लिए आपने एक सही स्ट्रैटेजी नहीं चुनी। और सही स्ट्रैटेजी का एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है कंसिस्टेंसी बजाय इंसिस्टेंस, you know intensity. Intensity का मतलब है आप बहुत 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 ज़्यादा पुश कर रहे हो, बजाय मैं कहूँगा चीज़ें सिंपली चलाइए, बहुत अच्छी होंगी। आप इस बात को समझिए। जितने भी लेक्चर्स हम डिस्कस करते हैं, जितनी भी बातें अभी तक हमने की है, मैंने कई दफ़ा बस इसी बात को एम्फेसाइज किया है कि बस रेगुलरली चलते रहिए। मतलब मेरा यकीन करिए, एक बेवकूफ़ शख्स को हमेशा ना वो जुनून जैसे शब्द की, बहुत बहुत ताकत की, बहुत मोटिवेशन की, बहुत पुश की या किसी तरीके के you know इस तरीके की ज़रूरत होती है कि उसे कोई कोई एकदम से उसके अंदर हवा भर दे। पर एक समझदार शख्स अपनी समझ से, अपनी इंटेलिजेंस से, अपनी you know knowledge से ही वो काम अचीव कर लेता है जिसके लिए किसी बेवकूफ़ शख्स को किसी मोटिवेशन, पुश या जुनून की आवश्यकता होती है। समझदार शख्स की समझदारी से मतलब सिर्फ इतना है कि वो रेगुलरली बस चुपचाप अपना काम थोड़ा थोड़ा करता रहे। हैव अ बैलेंस्ड रूटीन, जहाँ पर आप पर्याप्त नींद लें, पर्याप्त खाना खाएं, पर्याप्त अपनी पढ़ाई करें और मेरा यकीन करिए कहीं नहीं जा रहा कुछ। दो साल यकीनन तौर पर एक सफिशिएंट टाइम है, बशर्ते आपके पास एक सही तरीके के रिसोर्सेज अवेलेबल हो, जैसे कि सही क्लासेस, सही टीचर्स, सही मटेरियल, सही प्रिपरेशन एंड ऑफ कोर्स सही गाइडेंस। आई होप आप मेरे हर एक पॉइंट का मतलब समझ पा रहे हैं, है ना। बहुत सारे और भी पैरामीटर्स होते हैं जिन पर बहुत सारी बातें डिपेंड करती हैं, और अगर ये सारे पॉइंट्स आप समझ पाए हैं तो क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ नेक्स्ट अपने पॉइंट पर? तो पहला point, we will prefer consistency over intensity always always. मतलब एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, आप किसे चुनेंगे? मैं दो एग्जांपल देता हूँ। जैसे मान लो आपके पास, आप you know let's imagine you are the selector of Indian cricket team और आपके पास दो प्लेयर्स आते हैं। दो प्लेयर्स पता है कैसे परफॉर्म करते हैं? एक प्लेयर है जो कभी 80 रन्स बना रहा है, अगली इनिंग में 75 बना ले रहा है, अगली इनिंग में लेट्स से वो 60 बना ले रहा है, कहीं वो 102 भी बना ले रहा है, ऐसे बना ले रहा है, है ना। ऐसे उसका पिछली चार इनिंग्स का मैं आपको रिकॉर्ड दे रहा हूँ, है ना। वहीं दूसरी ओर चलो एक और इनिंग उसमें ले लेते हैं, जैसे उसने शुरुआत में मान लो कहीं ना कहीं 90 बनाए हो। वहीं दूसरी ओर एक और प्लेयर है, है ना, दूसरी ओर एक और प्लेयर है जो कभी ज़ीरो बना लेता है, कभी लेट्स से you know 120 बना लेता है, कभी 10 बना लेता है, कभी वो 30 बना लेता है और फिर कहीं ना कहीं लेट्स से वो 80 या 90 बना लेता है। अब आप बात समझो ना, अगर चलो 80 और 90 के बजाय इसने थोड़ा और बेहतर किया होता, जैसे कि 120 के बजाय लेट्स से 90 के बजाय इसने और थोड़ा बेहतर किया होता, जैसे मैं मान लेता हूँ इसने कहीं 150 भी बनाए, लेट्स से इसने कहीं 130 भी बनाए, आप किसे चुनेंगे? हु विल यू प्रेफर, है ना। एक छोटा सा पॉइंट समझो, इस शख्स ने कई बार अपनी प्रिपरेशन को इंटेंसिफाई किया, अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर बनाया, लेकिन कई बार उस इंटेंसिटी को बढ़ाने के चक्कर में उसके आगे पीछे इसने अपनी परफॉर्मेंस बिगाड़ी भी।
वहीं दूसरी ओर ये शख्स जो है, ये शख्स जो है, ये लगातार भले ही काफ़ी अच्छा नहीं कर पा रहा है, बट बना रहा, लगा रहा, जुटा रहा। चाहे मान लो 102 शायद ना बना पाया हो, चलो 50 ही बनाए हो, चलो मैंने कहा 90 बहुत ज़्यादा हो गए तो चलो लेट्स से 70 ही बनाए हो, पर फिर भी एक डिसेंटली सफिशिएंट, एक अच्छी इनिंग ये खेलता रहा, एक अच्छा स्कोर ये बनाता रहा। पर ये शख्स चाहे कई बार इसने कई बार कुछ अच्छा बनाया भी हो, पर कई बार ये बुरे तरीके से फेल भी हुआ। मैं नहीं कह रहा हूँ दोनों बुरे हैं, दोनों ही अच्छे हैं, पर मेरे ख्याल से थोड़ा सा बेहतर है। मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है। तो बस छोटी सी बात है, मतलब यूजुअली अगर मैं कहूँ in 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 life when you when you have the choice to choose between let's say Sourav Ganguly and Rahul Dravid, be Rahul Dravid. मतलब सौरव गांगुली बुरे नहीं है, वाकई में बहुत अच्छे हैं, पर मैं कह रहा हूँ राहुल द्रविड़ भी बहुत अच्छे हैं। मेरा पर्सनल एक ओपिनियन है, एक सजेशन है कि राहुल द्रविड़ बनने में भी कोई बुराई नहीं है। कंसिस्टेंसी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो प्ले करेगा क्रूशियल रोल आपकी इस प्रिपरेशन में, आपकी इस तैयारी में। अगर मेरा पॉइंट थोड़ा बहुत भी समझ आया हो तो क्या हम अगले पॉइंट की तरफ बढ़ सकते हैं? I hope you are clear with this statement that why is it important to be consistent over being intense. Next point अगर हम डिस्कस करें, बहुत ज़रूरी है आपके लिए मानना और आपकी जनरेशन के लिए तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, और ये शायद आप में से कई सारे लोग जानते भी हैं, है ना। हाउ टू मेजर सक्सेस, या किसी भी चीज़ को अगर हैप्पीनेस को मेजर करना है, किसी भी चीज़ को मेजर करना है, what other people think of you, I think it should be muted. What you think of yourself, it should be heard, it should be listened. इसे इसे समझा जाना चाहिए, है ना। इसका क्या मतलब है? इसका महज मतलब इतना सा है कि आपके पैरामीटर्स क्या हैं सक्सेस के। जैसे अगर मुझसे कोई पूछेगा कभी भी तो I would say success for me, मतलब सक्सेस पहले तो एक बहुत ही ओवर रेटेड सा और एक अजीब सा वर्ड है, और बहुत ही अजीब सा वर्ड है, मतलब it is very misunderstood word in this domain of our life. तो बड़ी सिंपल सी बात है, इसे प्लीज़ हमेशा याद रखिएगा that if somebody is physically fit, I would say, mentally stable, I mean emotionally strong, I would say. Emotionally strong का मतलब इमोशनली स्ट्रॉन्ग है ना, इसके बहुत सारे मतलब होते हैं, आप सुनिएगा ध्यान से। Socially acceptable, socially you know adjustable, I would say emotionally strong हम बात कर चुके हैं। फाइनेंशियली, अगर मेरे स्टेज पर आप बात करें तो फाइनेंशियली सॉलिड। अगर ऐसे कुछ डिसेंट से पैरामीटर्स हैं जो अगर आप फुलफिल कर रहे हैं, जैसे कि आप फिजिकली, इमोशनली, मेंटली सॉलिड हैं, स्ट्रांग हैं, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है, कुछ पाँच छः पैरामीटर मेरे पास हैं, अगर सोशली और इन सारे पैरामीटर्स पर आप ठीक ठाक हैं तो मैं कहूँगा आप खुश हैं। बस खुश रहना ज़रूरी है। At the end of the day what matters is, कोई और बात से फ़र्क पड़ता ही नहीं है। Are you happy? और अगर ऐसा है तो मेरे ख्याल से मैं बस उसी बात को सुनूंगा, फिर बाकी लोग किस आधार पर मुझे कैसे देख रहे हैं इस बात से शायद मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। और आपसे भी मैं यही कहूँगा कि पूरा दिन जैसा भी बीता हो, आप बस इस बात से अपने दिन को मेजर करिए कि क्या आपने अपनी पूरी कोशिश की, did you try your best, आपने अपनी पूरी कोशिश से उसमें जो भी एफर्ट्स लगा सकते थे वो लगाए। आई थिंक अगर ऐसा हो रहा है तो बिल्कुल आप परिपूर्ण तरीके से अपने ट्रैक पर हैं और कोशिश करते रहिए, फिर चाहे कुछ भी हो रिजल्ट, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं कोशिश कर रहा हूँ, that's what matters for me. और मेरा यकीन करिए ये आपके लिए भी उतना ही काफ़ी होना चाहिए कि आप अपनी कोशिश कर रहे हैं। You had a plan, you had a strategy and you started.
You started implementing that. अपने छोटे छोटे प्रयासों के थ्रू, कंसिस्टेंस प्रयासों के थ्रू आपने उसे अप्लाई करना शुरू किया और आप अपना काम करते रहे। महज इतना ही काफ़ी है। बातें समझ आ रही हैं? अगर ये बात क्लियर हो रही है तो I think it's time to move towards the next point. अगले सवाल को, अगले अगले सवाल को तो नहीं, पर अगले इमेज को, अगर अगले इलस्ट्रेशन को, अगले ग्राफिक को हम समझे तो यहाँ पर एक और काफ़ी क्रूशियल बात आती है। अक्सर मेरे साथ होता है, पता नहीं क्यों, मतलब मैं काफ़ी लोगों के साथ मीटिंग में बैठा हुआ हूँ, एक जूम कॉल पे हूँ या यूजुअली कोई मीटिंग भी है, तो वहाँ पर आइडियाज़ या क्रिएटिविटी की अगर हम बात करें और एक सिंपल सी मैं वॉक ले लूँ खुद के साथ अकेले, आई थिंक आइसोलेशन में, तो मैं एक अच्छे क्रिएटिव रिजल्ट्स, काफ़ी इंसाइटफुल रिजल्ट्स क्रिएट कर पाता हूँ। बात महज आइडियाज़ की हो या क्रिएटिविटी की हो या कुछ प्रॉब्लम सॉल्विंग की हो, अक्सर ऐसा होता है। You know it's like आप जो एक बहुत ही अजीब सी चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं, ग्रुप स्टडीज़, मुझे नहीं पता वो कितनी इफेक्टिव या कितनी इफिशिएंट होती हैं, पर अकेले बैठकर पढ़ने में भी कोई बुराई नहीं है। सो येस, किसी कंसेप्ट को समझना है तो शांति से किसी एक शख्स से जाकर पढ़ लीजिए, अपने टीचर से समझ लीजिए। और एनीवे anyway, मेरे ख्याल से जहाँ तक मैथमेटिक्स की बात है, आपके पास हर एक टॉपिक पर काफ़ी इंसाइटफुल, काफ़ी डिटेल्ड, काफ़ी कंप्लीट और काफ़ी कॉम्प्रहेंसिव वीडियो लेक्चर्स हैं, तो आप इन्हें देखकर अच्छे से चीज़ें समझ सकते हैं। मैं बस यही कहना चाह रहा हूँ, इंस्टेड ऑफ हैविंग किसी चीज़ को लेकर एक पूरे ग्रुप में पूरी कहानी जिसमें कहीं ज़्यादा आप टाइम वेस्ट कर देंगे, I would prefer to go alone. पर ऐसा नहीं है कि हमेशा अकेले रहना सही है। सोशली भी आप कई सारी चीज़ों को आर्ग्यूमेंट से और डिस्कशन से, आर्ग्यूमेंट मतलब एक हेल्दी डिस्कशन से काफ़ी क्लैरिटी के साथ समझ सकते हैं। तो बेशक इसमें कोई बुराई नहीं है, पर इसमें भी कोई बुराई नहीं है जिसे लोगों ने कम कर दिया है। मैं कह रहा हूँ ये बिल्कुल सही है, पर ये भी सही है। आई होप आप बातें समझ पा रहे हो। और जब हमने बात की थी ना कंसिस्टेंसी और इंटेंसिटी के बीच में, तो आप ऑब्जर्व करोगे कि चाहे आपने जब कंसिस्टेंट रहना शुरू कर दिया ना, तो इंटेंसिटी आपकी अपने आप बढ़ेगी। जो शुरू में कम थी ना, वो इंटेंसिटी अपने आप बढ़ेगी, क्योंकि you will get better at it. शुरू में आप शायद ठीक से बैठकर ना पढ़ पाओ ज़्यादा देर, पर ग्रेजुअली बस आप बने रहोगे, लगे रहोगे, चलते रहोगे, तो अपने आप आपकी इंटेंसिटी इंप्रूव होगी। तो बजाय कोशिश करने के कि मैं बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ काम करूं, आप कंसिस्टेंसी के साथ काम करिए, इंटेंसिटी अपने आप आ जाएगी। It is bound to come. Did you all understand इस इलस्ट्रेशन का, इस ग्राफिक का मतलब? I hope we are clear on that. अगले अगर स्टेटमेंट की तरफ आते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट क्या निकल कर आता है? This is something very crucial, this is something very important. आप सबके लिए तो शायद ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहला statement, what you believe you need to succeed, है ना। अगर आपको लगता है कि बस मैं सर, मैं तो सर रोज़ आठ घंटे बैठ के पढ़ ले रहा हूँ, मैं तो डेली आठ घंटे पढ़ाई कर रहा हूँ और मेरे लिए शायद ये काफ़ी है, तो मेरा कहना है बस आपका यही मुगालता, यही एजम्पशन शायद यहाँ पर फसाद की वजह है। क्यों?
एक्चुअली आपको कई सारी चीज़ों को एनालाइज और ऑब्जर्व करना होता है, यानी कि आपको ऑफकोर्स मेहनत करनी है, पर ज़रूरी यह है कि मेहनत करने के साथ साथ हु यू वर्क विथ, कि आपको किस किस के साथ कैसे मेहनत करनी है, आपके पास क्या क्या रिसोर्सेज हैं, and of course who you work on. इन बातों को अगर मैं आपके कॉन्टेक्स्ट समझाने की कोशिश करूं तो यहाँ पर सिर्फ इस बात से मैटर नहीं करता कि मैं दिन रात क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, मुझे उन क्वेश्चंस की क्वालिटी पर भी ध्यान देना होगा, मुझे अपने मटेरियल, अपने रेफरेंस की क्वालिटी पर भी ध्यान देना होगा, मुझे उन लेक्चर्स की क्वालिटी पर भी ध्यान देना होगा जिनसे मैं पढ़ रहा हूँ। मेरी बस सिंपल सी बात का मतलब है कि जब आप किसी कंसेप्ट को पढ़ें तो आप उस थ्योरी को किस रिसोर्स से, कहाँ से, कैसे पढ़ रहे हैं, क्या वो सच में इंसाइटफुल है, क्या वो सच में मुझे हर एक चीज़ बारीकी में हर एक चीज़ सिखा रहा है, कोई चीज़ें बस सुपरफिशियली सतही तौर पर टच करके बस कंप्लीट तो नहीं करवा दी जा रही हैं। पहला एस्पेक्ट। दूसरा एस्पेक्ट, जब आप इन्हें कंसोलिडेट करने के लिए, ऑफकोर्स थ्योरी वाली चीज़ों को जब कंसोलिडेट किया जाता है तो आप क्वेश्चंस, एग्जाम्पल्स का सहारा लेते हैं। इसके थ्रू आप एप्लीकेशन बेस्ड लर्निंग डेवलप करते हैं, जहाँ पर आप चीज़ों को सीखते हैं एक्चुअली। तो जब बात आती है एप्लीकेशन बेस्ड लर्निंग की, यानी आप क्वेश्चंस के थ्रू उन्हें कंसोलिडेट करते हैं, एग्जाम्पल्स यानी इलस्ट्रेशंस के थ्रू, तो क्या वो एग्जाम्पल्स और इलस्ट्रेशंस रेलेवेंट हैं? क्या ऐसा तो नहीं हो रहा है एक ही कैटेगरी के सेम प्रॉब्लम मैं बस बार बार करते चले जा रहा हूँ, जिससे मैं कुछ नया नहीं सीख रहा हूँ, बस वही चीज़ करना सीख रहा हूँ। तो आई होप आप हर कैटेगरी, हर वेराइटी, हर अलग अलग तरीके की चीज़ों का एक्सपोजर ले रहे हैं। तीसरी ज़रूरी बात, जब मैं ये कर रहा हूँ तो क्या मेरा लेवल ग्रेजुअली इंप्रूव हो रहा है, यानी मैं IIT JEE mains और JEE advanced लेवल तक प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पा रहा हूँ या नहीं। मुझे ये सारी चीज़ें मेजर करते चलते रहना पड़ेगा। मुझे अपनी चीज़ें जिन पर मैं काम कर रहा हूँ, जो किताबें, जो रेफरेंस, जो क्वेश्चंस, जो बुक्स, ये जो सारा मटेरियल रेफर कर रहा हूँ, क्या रेलेवेंट है, क्या ये सही है, इन सारे पॉइंट्स को भी अभी फ़िलहाल मुझे देखना होगा। सिर्फ लेकर घंटों किताबों के साथ बैठे रहने से बात नहीं बनेगी, सिर्फ प्रॉब्लम सॉल्व करने से बात नहीं बनेगी, प्रॉब्लम रेलेवेंट है या नहीं, वो कंटेंट सही है या नहीं, इस बात से बहुत फ़र्क पड़ता है। और ये स्टेप बाय स्टेप ही चलेगा, जैसा हम डिस्कशन शुरुआत से करते आए हैं। आई होप ये पॉइंट आप सभी को क्लियर है कि इस पर हमने क्या डिस्कशन किया और ये क्यों ज़रूरी है। So it's not just hard work which is sufficient, but along with hard work कई सारी चीज़ें आपको दिमाग से सोचनी पड़ेंगी स्ट्रैटेजिकली, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को, जो आप एफर्ट्स डाल रहे हो, वो सही डायरेक्शन में जा रहे हो। I hope you are realising that. Next statement की अगर मैं बात करूँ, काफ़ी क्रूशियल, काफ़ी ज़रूरी, ये बहुत ज़रूरी बात है ना। अगर आपको लगता है कि इस रूम में बैठे हुए आप सबसे स्मार्ट शख्स हैं, स्मार्ट मतलब अगर आपको गलत फहमी है कि आप सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, तो शायद आप गलत रूम में बैठे हैं। इसका ये मतलब है learn from your peer group, whoever you meet in your life know something better than you. उसको कुछ ना कुछ तो आपसे अच्छा पता है, उसको कुछ ना कुछ तो आपसे बेहतर पता है। तो लोगों से सीखिए, अपने दोस्तों से सीखिए, एंड Surround yourself with good people. अब ये गुड और बैड तो कुछ नहीं होता है, बस लोग होते हैं और अच्छे और बुरे वो दोनों होते हैं। तो आप जब लोगों के साथ हो तो उनसे अच्छा सीखिए, उनसे अच्छी चीज़ें जानिए, है ना। बात सिर्फ इतनी सी है कि of course choice is yours. Choice is yours मतलब कि आप चाहें तो सबसे अच्छे हो सकते हैं, पर सबसे अच्छे होने का एक नुकसान है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि सबसे बुरे अपने आप बन जाना है। सबसे अच्छे होने का नुकसान ये है कि फिर शायद आप सीख नहीं रहे। अगर आपको ऐसी गलतफहमी है कि आप सबसे अच्छे हैं, तो ये गलतफहमी अपने मन में होना कि मुझे सब पता है, जो ये सेल्फ सेंटर्ड नार्सिसिस्ट या ईगोसेंट्रिक लोगों के साथ समस्या है कि उन्हें लगता है कि उन्हें ही सब पता है, ये थोड़ी सी अजीब सी बात है। सो इट्स बेटर कि आप अपने अंदर मॉडेस्टी लाएं। मॉडेस्टी का मतलब आपको पता हो कि आपके अलावा सारे लोगों को या बाकियों को भी आपसे कहीं ज़्यादा पता होगा कई सारे एस्पेक्ट्स में, तो उनसे भी सीखें और चीज़ें एक्सप्लोर करें। एक थोड़ी सी इस गलतफहमी को हमेशा दूर से, अपने आप से तो बिल्कुल दूर रखें कि आपको सब पता है, और लोगों से सीखते रखें। हर हर शख्स के पास इतना स्पेस, इतनी लिबर्टी, इतना स्कोप दीजिए कि आप उससे कुछ ना कुछ सीख पाएँ। हैव दैट स्कोप, है ना, चाहे वो आपके दोस्त हों या रिलेटिव्स हों या टीचर्स हों। आई होप आप ये बात जानते हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट की तरफ आऊँ तो हाँ, ये बहुत ज़रूरी बात है और इस बात से ही फाइनल आपका कंक्लूजन मैं दूंगा, रियलिटी और इमेजिनेशन। ऐसा कहा जाता है कि 97% प्रॉब्लम्स जो हम अपनी लाइफ में इमेजिन करते हैं जो हमारे साथ होगी, कभी होती ही नहीं है। आप सोच कर देखिए, आपने लाइफ में कितनी बार कैसा कैसा अपने लिए सोचा होगा कि क्या क्या चीज़ें हो सकती है। You would have been some really adverse conditions कि सर इस बार तो मैं फंस गया, अब तो शायद मैं इससे बाहर नहीं निकल पाऊंगा, बट you वर देयर, आप आराम से निकल पाए और आप चीज़ें वर्कआउट कर पाए। मैं हमेशा से बस इस बात को प्रीच करूंगा कि चाहे सिचुएशंस कितनी ही बुरी क्यों ना हो, आप इमेजिन करो आज से तीन या चार साल पहले कहीं ना कहीं आप किसी हालात या सिचुएशन में रहोगे जब आपके दिल की धड़कनें बड़ी होंगी, गला सूखा होगा और आपने सोचा होगा कि अब तो सारी चीज़ें ख़त्म साहब, अब तो खेल बिगड़ चुका है, अब तो कुछ अच्छा है बेहतर नहीं हो सकता है। But still you made it, still you are here और आप शायद कुछ अच्छा या ठीक ठाक डिसेंटली कर ही ले रहे हैं। मेरा आपसे कहना है, ज़िंदगी में चाहे कुछ भी हो, have this patience and faith in your brain कि वापस चीज़ें रोल हो जाएंगी, चीज़ें ठीक हो जाएंगी, बेहतर हो जाएंगी। जो देने वाला अमाउंट होगा वो ये कि वक्त दीजिएगा। पेशेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्च्यू है जो शायद आपकी जनरेशन को बहुत अच्छे से डेवलप करने की ज़रूरत है, बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस बात को हमेशा याद रखिएगा कि वक्त के साथ चीज़ें यकीन करिए ठीक होती हैं। ऐसा कहा जाता है give that time some time, वक्त को थोड़ा वक्त दीजिए, चीज़ें ठीक होंगी। तो चीज़ें बेहतर हो जाती हैं। तो अगर आपको रिजल्ट को लेकर चिंता है कि अगर IIT JEE में नहीं हुआ तो क्या होगा, अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा, वैसा नहीं हुआ तो क्या होगा, ऐसा कुछ, तो ये बातें अभी शायद कुछ पॉइंट की नहीं है ना। नहीं हुआ तो देखेंगे क्या होगा, और जिनका नहीं होता है वो भी बहुत कुछ कर ही रहे, और जिनका हो जाता है शायद वही सब कुछ कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। तो मैं आपसे कह रहा हूँ इससे कुछ लेना देना नहीं कि किसका कहाँ हो रहा है, किसका क्या हो रहा है। बात यकीन करिए जिससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है वो ये कि क्या आप डेली कोशिश कर रहे हैं, होने या नहीं होने के बाद भी। तो मेरा यकीन करिए बस शांतिपूर्ण तरीके से कोशिश करते रहिए, मेहनत करते रहिए और जो भी काम आप कर रहे हैं उसे अच्छे से करते रहिए, आप बहुत अच्छा करेंगे।
अपने हर पहलू, हर पड़ाव पे जहाँ पर भी आप हैं, बस कोशिश करते रहिए हर उस काम में जो आप कर रहे हैं और उसे अच्छे से करिए। And yes, the most important and the most crucial thing is being in the moment, be in the moment, मतलब वहीं रहिए, उस, उस, उस मोमेंट में आप उस काम को ठीक से करिए। ये बहुत क्रूशियल सी बात है ना। ये चाहे आप महेंद्र सिंह धोनी से सीखें या आमिर खान से सीखें या ब्रायन लारा से सीखें, वो उस वक्त उसी वक्त में रहते हैं। अगर वो वो काम कर रहे हैं तो उस काम को वो ठीक से करते हैं, बस इतना ही काफ़ी है। यकीन करिए बहुत है। खाना खा रहे हो तो खाना खाओ, मूवी बाद में देखना, और मूवी देखना है तो अच्छे से मूवी देखो भाई। गाने सुनना है तो सिर्फ गाने सुनो, गाने सुनते हुए मत पढ़ो यार, ये बहुत अजीब सी बात है। कैसे पढ़ लेते हो आप गाने सुनते हुए? आप ना गाने सुन रहे हो ना पढ़ रहे हो। मेरा यकीन करिए, आपको लगता है कि नहीं आप तो बहुत अच्छे से पढ़ पा रहे हो, पर आप अच्छे से तब पढ़ पाओगे जब या तो सिर्फ आप पढ़ोगे या फिर आप गाने सुन लो अच्छे से। एक वक्त पे एक काम अच्छे से करिए। हमारा ब्रेन वैसे भी मल्टीटास्किंग के लिए नहीं बना है, और वो आपको लगता है कि आप मल्टीटास्किंग कर रहे हो, पर एक्चुअली आप दोनों टास्क ठीक से नहीं कर पा रहे हो। आपको लगता है, पता है हमारी बहुत बड़ी गलतफहमी है कि हम दोनों टास्क बहुत अच्छे से कर पा रहे हैं, पर आप दोनों ही टास्क ठीक से नहीं करते हो। तो प्लीज़ इस बात को ध्यान रखिए, एक वक्त पे एक काम बहुत अच्छे से करिए, बस उतना काफ़ी है। क्या आपको चीज़ें क्लियर हो रही हैं जो भी सारी बताई गई हैं? आई होप कोई नई और कोई मुश्किल बात तो हमने नहीं करी, बहुत सिंपल सी बातें की। तो आई होप ये जो पॉइंट्स हमने डिस्कस किए आपकी हेल्प करेंगे फोकस्ड रहने में अपनी प्रिपरेशन के दौरान। आई होप आप जानते हो आपको हम IIT JEE mains और JEE advanced mathematics के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। आपकी तैयारी में हम एक 100% free of cost quality online education platform हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। With that let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching this video.